हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे उम्मीद करते हो आप लोग ठीक होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू का पराठा, जिसके लिए हमने ग्राइंडर में लिया है धनिया की पत्ती, हरी मिर्च, लहसुन, स्वाद अनुसार नमक, और उसको ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से। और हमने पहले से आलू उबाल के रखे थे, जिसमें आलू को हमने अच्छे से मैश करके चटनी डाली है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर हमें चटनी कम लग रही है तो चटनी और डाल के इसको मिक्स करेंगे और स्वाद बैलेंस करेंगे। स्वाद अच्छा आना चाहिए खाने में। टेस्ट करके देख लेंगे हम कि अच्छा है या नहीं। अगर कम लग रही है तो और चटनी मिक्स कर लेंगे। और हम फिर आटे का एक लोई काट करके और इसको कटोरी जैसा शेप दे के आलू की स्टफिंग फिल करेंगे। देखिए कटोरी जैसा शेप तैयार करेंगे और इसमें फिर हम आलू की स्टफिंग फिल करेंगे। फिल करके ऊपर से इसको हम पैक कर देंगे अच्छे से। अगर एक्स्ट्रा आटा है उसको निकाल देंगे। देखिए फिल करके एक्स्ट्रा आटा है तो निकाल देंगे उसको, फिर वहीं पे हम दबा करके चपटा कर लेंगे हल्का सा और आटे में डिप करके इसको रोल कर करेंगे हल्के हाथों से। बहुत ही हल्के हाथों से रोल करना है ताकि ये फटे ना। अच्छे से रोल करके बेल लेंगे, बेल करके हम इसको फिर फ्राई करेंगे। तेल लगा के या घी लगा के, जो आपको खाने में पसंद हो। तेल में हमने लगाया रिफाइन ऑयल। इसी तरीके से हम सारे पराठे तैयार कर लेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। इन पराठों को आप चटनी के साथ, अचार के साथ या किसी भी सब्ज़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हमने अचार और चटनी के साथ सर्व किया था। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।